हॉस्टल की सुविधा कैसी है? हॉस्टल में क्या सुविधाएँ हैं? सीएचएस का पेपर कैसा आता है? मतलब बच्चे एंट्रेंस देंगे तो कैसे उनको पढ़ना चाहिए? कुछ कितने बच्चों ने एग्जाम दिया था आपके समय, कुछ अंदाजा है आपको?
हमारे
और ये टीचिंग की क्वालिटी कैसे, मतलब टीचर्स आपके कैसे हैं, किस तरीके से कोऑपरेट करके पढ़ाते हैं, जैसा कि हमने सुना है इसके बारे में।
टीच टीचिंग अब देखिए इतना बड़ा कैंपस है चार स्कूल हट जाएँगे इसमें।
स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel CHS study capital पर। सीएचएस का एंट्रेंस एग्जाम जितने भी बच्चे देने वाले हैं उनके मन में जिज्ञासा होगी कि जिस स्कूल के लिए मैं इतनी तैयारी कर रहा हूँ, जिस स्कूल के लिए मैं इतनी पढ़ाई कर रहा हूँ, उस स्कूल में क्या-क्या है, क्लासरूम्स कैसे हैं, हॉस्टल्स कैसे हैं, ग्राउंड्स कैसे हैं और पूरा सीएचएस का कैंपस कैसा है। आप सभी ने सुना बहुत होगा, लेकिन आज मैं आपको कैंपस दिखाऊंगा। तो आज हमारे इस कैंपस ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और गेट के अंदर हम लोग एंट्री करेंगे, जैसा कि कैमरामैन ने आपको पूरा गेट दिखाया, गेट के अंदर हम लोग एंट्री करेंगे और देखेंगे इस गेट के अंदर कि कैंपस में क्या-क्या सुविधाएं हैं और कैंपस में आपको क्या-क्या मिलता है। तो चलिए देखते हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो विजिट करते हैं कैंपस को और सीएचएस का कैंपस कैसा है जरा देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला जो बिल्डिंग या फिर यूं कह लें ब्लॉक, उस ब्लॉक में हम एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आपको ये फिजिक्स का जो लेबोरेटरी है वो आपको दिख रहा है, जिसमें लिखा हुआ है भौतिक विज्ञान प्रयोगशाला। कैमरामैन यहाँ पे जरा दिखाएंगे क्या क्या लिखा हुआ है। ये देखिए, जो फिजिक्स लैब जब इनोवेट हुआ था तो इसका इनोवेशन किया था पी रामचंद्र राव ने, जो कि तत्कालीन वाइस चांसलर थे, बाईस दिसंबर दो हज़ार चार को। जरा देखते हैं ये ब्लॉक में और क्लासरूम्स वगैरह कैसी हैं। अभी खैर छुट्टी का समय है, यानी छुट्टी हो चुका है, फिर भी हम क्लासरूम्स कैसे हैं आपको दिखा सकते हैं और ये ब्लॉक दिखा सकते हैं। ये बिल्डिंग आपको पुरानी दिख रही होगी, तो ये बिल्डिंग पुरानी क्यों दिख रही है? सीएचएस इतना बढ़िया स्कूल है तो इतना पुराना क्यों दिख रहा है? क्योंकि ये बिल्डिंग सात जुलाई उन्नीस अट्ठारह सौ अंठानवे की बिल्डिंग है ना। तो चलिए थोड़ा सा और देखते हैं कि कैंपस में ग्राउंड्स कैसे हैं और हॉस्टल्स कैसे हैं और, और भी ब्लॉक्स हैं। ऐसा नहीं है कि क्लासरूम के लिए एक ही ब्लॉक है, क्योंकि मैंने बताया सीएचएस जो है एक बड़ा स्कूल है। तो इसके ज़रा और भी ब्लॉक्स को देखते हैं, हॉस्टल्स को देखते हैं। तो अभी कैंपस आप लोग देख रहे हैं। सर जरा कैमरा अगर आप इधर करेंगे तो मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आपको एक मूर्ति दिखेगी, जरा हम लोग देखते हैं कि ये किसकी मूर्ति है। आई थिंक ये एनी बेसेंट जी की मूर्ति है, जो कि सी एच एस की संस्थापिका रही हैं, और इसके मूर्ति के पास कुछ लिखा हुआ भी नजर आ रहा है। तो जरा हम लोग देखते हैं, क्योंकि कैंपस टूर में आपको ये जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। जैसे हम बी एच यू का कैंपस टूर आपको देते हैं तो महामना के बारे में आप लोग जानते हैं, तो सी एच एस के बारे में अगर आपको जानना है तो थोड़ा सा एनी बेसेंट जी को भी आपको देखना चाहिए। यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, ये दिखा दीजिए, और इस साइड में हिंदी में लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा क्या गया है, Kashi Kashi central Hindu college school तथा हिंदू बालिका विद्यालय की संस्थापिका, विश्वविख्यात लेखिका एवं व्याख्यायिका, हिंदू विश्वविद्यालय द्वारा गौरवान्वित उपाधि विभूषिता सरस्वती भक्ता माता एनी बेसेंट के स्मारक स्वरूप यह मूर्ति भारतीय धर्म आर्य संतान में उत्साह, गौरव एवं धर्म प्रेम उत्पन्नार्थ स्थापित की गई है। यानी ये मूर्ति जो है उनके लिए स्थापित किया गया है जिन्होंने इस पूरे सीएचएस को स्थापित किया है, इस पूरे कैंपस को स्थापित किया है, जो कैंपस आप सभी के लिए एक सपना है, जो कैंपस लाखों बच्चों का लाखों बच्चों कह सकते हैं और नहीं कुछ तो बहुत सारे हज़ारों बच्चों का तो ये सपना है ही। और ज़रा कैंपस में आगे बढ़ते हैं। ये देखिए खूब सुंदर सा मनोहर सा कैंपस है, बस घूमते हुए देखते रहिए, बस इस कैंपस को देखिए। जैसे BHU की खूबसूरती आपको नज़र आती है, ठीक उसी प्रकार से आपको CHS की खूबसूरती नज़र आएगी। और ये देखिए कुछ ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो कि रिनोवेट हुई हैं और कुछ अच्छी हैं, तो ये रिनोवेटेड बिल्डिंग्स को भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा कि ज़रा कैमरामैन इधर मेरे साइड आप कैमरे को अगर करें तो मैं एक बार इसको देखना चाहूँगा सर। इधर देखिए एनसीसी यानी नेशनल कैडेट कॉर्प्स का भी यहाँ पे आपका सेंटर है, यानी यहाँ पे आप एनसीसी भी कर सकते हैं। एनसीसी के बारे में आप सभी को जानकारी होगी। कुछ बच्चे जो है ग्रेजुएशन में एनसीसी शुरू करते हैं और कुछ लोग जो है स्कूल टाइम में ही एनसीसी कर सकते हैं। और भी इधर मैं कुछ बिल्डिंग्स को देखना चाहूँगा कि कैसी बिल्डिंग्स हैं। तो लाइब्रेरी की तरफ बढ़ते हैं। ये लाइब्रेरी मुझे नज़र आ रही है और यहाँ पे लिखा हुआ है, हार नहीं होती लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये सोहन लाल द्विवेदी जी की पंक्तियाँ लिखी हुई हैं लाइब्रेरी पर। जब आप लाइब्रेरी के पास एंट्री करें तो बच्चे देखेंगे और उनके अंदर एक नया उत्साह, एक नया जोश, एक नया जज्बा उनको देखने को मिलेगा। और ये लाइब्रेरी है, चूँकि अभी बंद है, लेकिन ये लाइब्रेरी के बाहर का जो सीन है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये मूर्ति जो है आपको दिख रही है, अभी मैंने एनी बेसेंट जी की मूर्ति दिखाई। आ, हमारे काशी हिंदू विश्वविद्यालय BHU के संस्थापक मदन मोहन मालवीय जी की मूर्ति है। हम सभी के प्रेरणा स्रोत, हम सभी के अभिभावक और जिनको देख करके हमें एक ऊर्जा मिलती है, एक शक्ति मिलती है। और आज मैं अपने इस ब्लॉग में भी महामना जी की जो मूर्ति है उसका वहाँ पर आ करके और मैं एक तरीके से धन्य हुआ। CHS स्कूल के एक बहुत ही अहम अंग और एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा किसी भी विद्यालय का, जो सीबीएसई हो या फिर कोई भी बोर्ड हो, क्या कहा जाता है, उसका एक क्राइटेरिया में होता है कि आपके पास अच्छा ग्राउंड होना चाहिए। ग्राउंड क्यों? क्योंकि सर्वांगीण विकास के लिए, फिजिकल अपीयरेंस के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और ये आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हो, ये पूरा ग्राउंड जरा एक बार कवर करके दिखाइए तो कितना बड़ा ये ग्राउंड है और बहुत ही बेहतरीन ग्राउंड है। अभी चूंकि ये धूप का समय है, मतलब दोपहर का समय, हम जिस समय ब्लॉगिंग कर रहे हैं, तो आपको इसमें बच्चे देखने को नहीं मिल रहे हैं। इवनिंग में अगर आप आएंगे तो ये ग्राउंड जो है बच्चों से भरा हुआ दिखेगा और बच्चे जो है, जो हॉस्टल्स के बच्चे हैं या कैंपस के बच्चे हैं, वो आपको खेलते हुए नजर आएंगे। वहाँ पे फुटबॉल का कोर्ट है, बास्केटबॉल का कोर्ट है, वॉलीबॉल का कोर्ट है और इस तरीके से ये जो ग्राउंड है बहुत ही बड़ा है। सामान्य स्कूलों की तुलना में अगर देखा जाए तो ये इसमें इस ग्राउंड में एक अच्छे खासे स्कूल आ जाएंगे। इस तरीके से इस ग्राउंड का निर्माण किया गया, जो कि अगर जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ते हैं उनके लिए एक बहुत ही बेहतर और एक बेनिफिशियल चीज़ है ग्राउंड का होना। चाहे आप यहाँ पे अपना व्यायाम करें, चाहे यहाँ पे आप दौड़ करें, चाहे खेल कूद करें, कुछ भी आप कर सकते हो इस ग्राउंड में। और मुझे जहाँ तक पता है कि जब जो आपके खेल कूद का जो पीरियड होता है उसमें बहुत सारे गेम्स भी कराए जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पर मिलेंगी।
ये कुछ स्टूडेंट जो है वो अभी कुछ गेम खेल रहे हैं। आपका नाम क्या होगा बाबू?
हाँ सुधांशु।
सुधांशु। कहाँ से हैं सुधांशु?
हम अयोध्या से हैं।
अयोध्या से हो। किस क्लास में हो CHS में?
नाइन्थ।
नाइन्थ में। और एंट्रेंस कौन सा दिया था आपने, किस क्लास का?
सिक्स्थ का।
सिक्स थे, यानी पिछले तीन चार सालों से आप यहाँ पे कैंपस में हैं। कैंपस कैसा है CHS का जब आप यहाँ पे आए तो?
अच्छा कैंपस है, बढ़िया मतलब काफ़ी बड़ा कैंपस है।
काफ़ी बड़ा कैंपस है। और ये टीचिंग की क्वालिटी कैसे, मतलब टीचर्स आपके कैसे हैं, किस तरीके से कोऑपरेट करके पढ़ाते हैं, जैसा कि हमने सुना है इसके बारे में?
टीच टीचिंग की क्वालिटी देखिए और स्कूलों से काफ़ी बेहतर है। जो टीचर्स हैं वो काफ़ी नॉलेज रखते हैं, काफ़ी वेल क्वालिफाइड टीचर्स हैं और बहुत मोटिवेट मोटिवेशन देते हैं हमें।
अच्छा। अच्छा, आप रहते कहाँ पे हो, हॉस्टल्स में या फिर दिल्ली मतलब बाहर?
यहीं स्कूल के हॉस्टल में।
हॉस्टल में ही रहते हो। हॉस्टल की फ़ीस के बारे में कुछ बता सकते हो कि हॉस्टल की फ़ीस कितनी लगती है?
हॉस्टल की फ़ीस काफ़ी कम है, जो है बीस हज़ार पूरे साल का पहले आपसे ले लेते हैं और बाकी जो है मेस फ़ीस हर महीने की लगभग तीन हज़ार आती है।
अच्छा, मेस फीस लगभग तीन हज़ार आती है। और कुछ कैंपस के बारे में बताना चाहोगे कि जो ऐसा हो कि कुछ सर मुझे बताना चाहिए, कुछ नई चीज़ जो मेरे प्रश्न से आपको अलग लगे कि हाँ ये ऐसा है कैंपस या फिर बाकी से ऐसा है, या फिर जब
नई चीज़ तो ये है, अब देखिए इतना बड़ा कैंपस है, चार स्कूल हट जाएँगे इसमें।
अच्छा, चार स्कूल हट जाएंगे। अच्छा, आपके जो जूनियर्स तैयारी कर रहे होंगे S S C H S की, उन्हें आना होगा CHS में, तो कैसे आप लोग CHS में आए और उनको क्या बताना चाहोगे?
हाँ। उनको यही बताना चाहेंगे कि मेहनत करिए, कंपटीशन जो होता है वो टफ होता है, लेकिन इम्पॉसिबल नथिंग इज़ इम्पॉसिबल.
कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था आपके समय, कुछ अंदाज़ा है आपको?
हमारे समय लगभग बीस बीस पच्चीस हज़ार।
बीस पच्चीस हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था। आ, आप किस क्लास में पढ़ते हैं?
क्लास नाइन्थ में।
क्लास नाइन्थ में। बैचमेट हैं उनके आप?
हाँ।
अच्छा अच्छा, बैचमेट हैं। कहाँ से हैं आप?
हम तो लोकल आजमगढ़ से हैं।
आजमगढ़ से। क्या नाम है?
अभिषेक।
अभिषेक।
हम्म।
अच्छा अभिषेक, तो CHS में कब से पढ़ रहे हैं आप?
हम वही सिक्स से पढ़ रहे हैं।
क्लास सिक्स से। तो सिक्स का एंट्रेंस दिया था आपने?
हाँ।
तो CHS का पेपर कैसा आता है, मतलब बच्चे एंट्रेंस देंगे तो कैसे उनको पढ़ना चाहिए, कुछ टिप्स दे सकते हैं?
देखिए पेपर जो होता है ना बच्चा अगर पढ़ता है तो पेपर उसके लिए आसान लगेगा।
अच्छा,
अगर बच्चा नहीं पढ़ता तो पेपर हार्ड लगेगा। वैसे एवरेज रहता है।
पेपर हार्ड लगेगा, एवरेज पेपर रहता है। तो क्या कट ऑफ वगैरह के बारे में कुछ पता है कि कितना कट ऑफ जाता है?
कट ऑफ अब कैटेगरी साइज़ वही डिस्ट्रीब्यूट है।
अच्छा, हॉस्टल की सुविधा कैसी है, हॉस्टल में क्या सुविधाएं हैं?
हॉस्टल तो बहुत अच्छा है। यहाँ का खाना तो पूछिए ही मत।
बढ़िया है। अच्छा, बढ़िया, बेहतर है।
बहुत अच्छा है।
अच्छा, पूरे सातों दिन का अलग अलग मेन्यू है, अलग अलग तरीके से भोजन है।
हाँ अलग अलग मेन्यू।
और बाकी सुविधाएं, टीचर्स और आपके बाकी फैकल्टीज़ कैसी हैं?
सब वो सब भी बहुत अच्छी हैं काफ़ी अच्छे टीचर्स हैं।
अच्छा, तो बाकी और मुझे ज़रा दिखाओगे कि कैंपस में क्या है, कैसे है? ये जैसे अभी हम लोग इसको देख रहे हैं यहाँ पे, तो मैंने देखा ग्राउंड है, फिर हम उधर से आ रहे थे तो उधर क्लासरूम्स वगैरह थी, लेबोरेटरी थी।
ये हमारा हाँ क्रीड़ा परिषद है।
अच्छा, ये आपका क्रीड़ा परिषद है, मतलब यहीं से खेल का सामान वगैरह इशू होता होगा, क्यों?
अच्छा, और वॉलीबॉल कोर्ट है वो दिखाइए, वो तो मैंने दिखाया, ग्राउंड में दिखाया।
वो हमारा वॉलीबॉल कोर्ट वॉलीबॉल बास्केटबॉल।
इधर क्या है आपका?
इधर हमारा हॉस्टल है।
अच्छा, इधर आपका हॉस्टल है। कितने हॉस्टल्स हैं CHS में? एक ही है कि कितने?
एक हॉस्टल है।
एक हॉस्टल है।
हाँ एक एक सौ चार बच्चे।
कितनी कैपेसिटी है हॉस्टल की? 104 टोटल सारे क्लासेस के मिला के। अच्छा, और बाकी बच्चे कहाँ रहते हैं?
बाकी बच्चे अपना खुद का अपना खुद का जो भी हो रूम हाँ।
बाकी बच्चे अच्छा खुद से रूम वगैरह लेकर के, हॉस्टल्स वगैरह लेकर के रहते होंगे। तो आप में और उन बच्चों में क्या, उनको क्या कुछ कठिनाई का सामना करना पड़ता है क्या, जो बच्चे हॉस्टल्स में बाहर रहते हैं?
नहीं ऐसा कुछ तो नहीं है पर यहाँ पर जो है कि ऐसे कि एक परिवार की तरह यहाँ के शिक्षक हम लोग का ध्यान रखते हैं जो कि बाहर नहीं मिल पाता है।
अच्छा अच्छा। वार्डन आपके हॉस्टल्स के कितने हैं?
हाँ दो वार्डन एक वार्डन और को वार्डन।
दो वार्डन है। तो मैं आपके हॉस्टल में थोड़ा मुझे विजिट कराएंगे कि हॉस्टल कैसा है?
हाँ ज़रूर ज़रूर।
चलो। अच्छा, तो ये सब, ये ये भी एक कोई गेट है क्या आपके हॉस्टल का?
हाँ ये हॉस्टल का गेट है।
अच्छा, ये हॉस्टल का, तो ये भी खुलता है या बंद ही रहता है? क्योंकि मुझे तो बंद दिख रहा है।
क्योंकि अभी नया नया बन रहा है ना।
अच्छा, नया नया अभी बन रहा है। ओके ओके। अच्छा, ये आपका हॉस्टल है, ठीक है।
हाँ।
दिखाइए ये ज़रा, ये सारी चीज़ें भी लगी हुई हैं। वैसे धूप का समय है तो ये चीज़ें आपको शायद शाम में बहुत अच्छी लगती होंगी।
हाँ।
ये सारी चीज़ ज़रा दिखाइए कि गमले वगैरह लगे हुए हैं, पेड़ वगैरह भी छोटे छोटे लगे हुए हैं। और ये हॉस्टल का ऊपर से दिखाइए, ये लिखा हुआ है छात्रावास सेंट्रल हिंदू बॉयज़ स्कूल ना। ये हॉस्टल है आपके CHS का, बॉयज़ स्कूल का। क्योंकि अभी हम लोग जो है CHS बॉयज़ का ब्लॉगिंग कर रहे हैं, तो CHS बॉयज़ को देख रहे हैं। ऐसे ही CHS गर्ल्स के लिए भी हम अलग से ब्लॉगिंग करेंगे, तो उसको भी हम लोग देखेंगे। तो कैंपस पूरा हमने देखा, CHS का कैंपस कैसा है। मेन गेट से हमने शुरू किया था, क्लासरूम्स आपको दिखाए, प्लेग्राउंड आपको दिखाया, और पूरा जो कैंपस है ओवरऑल थोड़ा बहुत इसके बारे में जितना बता सकते थे और जितना आपको दिखा सकते थे उतना हमने आपको दिखाया। और लास्ट में हम पहुंचे हैं छात्रावास के पास, यानी हॉस्टल्स के पास। तो जैसा कि हमने बच्चों से पूछा कि मेस का खाना कैसा है, बच्चों से पूछा फैकल्टीज़ कैसी हैं, तो उन लोगों ने उसके विषय में बताया। फिलहाल इस तरीके से परमिट नहीं है विदाउट किसी रिटर्न एप्लीकेशन के कि हम हॉस्टल्स में विजिट कर सकें, इसलिए हम लोग हॉस्टल्स के अंदर नहीं जाएंगे, क्योंकि बिना कोई रिटर्न एप्लीकेशन दिए हॉस्टल के अंदर जाना उचित नहीं होता है। तो इसलिए हम हॉस्टल को आपको बाहर से ही दिखाना सही समझेंगे। और बाकी हॉस्टल के अंदर क्या है ये आप सभी एडमिशन पाने के बाद, कैंपस में आने के बाद देखेंगे, इसमें आपकी जिज्ञासा भी बनी रहेगी। तो फिलहाल ये वीडियो कैसा लगा है, वीडियो अच्छा लगा होगा, ब्लॉग वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे थे तो CHS की जानकारी, CHS की अपडेट्स और CHS की इसी प्रकार से अच्छे अच्छे वीडियोस पाने के लिए, क्योंकि और भी ब्लॉग वीडियोस आने वाले हैं, अलग अलग CHS गर्ल्स का भी आने वाला है और इसके बारे में भी कुछ शॉर्ट वीडियोस भी आने वाले हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.